नमस्कार, IBN24 में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ मोहित गोयत। Haryana की राजनीति में जींद का एक अहम स्थान है। जींद को Haryana की राजधानी बनाने के दावे भी पीछे चुनाव में किए गए, लेकिन इस समय जींद सुर्खियों में है। सुर्खियों में जींद के विधायक के कारण सुर्खियों में है और इस वक्त जींद से जो विधायक हैं वो डॉक्टर कृष्ण मिड्डा है। अब सुर्खियों में इसलिए हैं कि एक बाइक जो एसपी आवास के बाहर जींद से गोहाना रोड पर वो अपनी बाइक से पटाखे छोड़ रहे थे, बुलेट वो बाइक थी, उस बाइक से वो पटाखे छोड़ रहे थे और उस बाइक की सूचना जब पुलिस को मिली तो मौके पर पहुंचकर पुलिस ने उस बाइक को अपने कब्जे में ले लिया। जैसे ही ये सूचना उस लड़के ने अपने पिताजी को दी, उसके पिताजी का नाम जगबीर बताया जा रहा है, जो जींद का नगर निगम का ठेकेदार है, नगर निगम के कुछ कामों का उसको टेंडर मिला हुआ है। ये जानकारी हमें मीडिया सूत्रों से मिली है। अब होता यह है कि वो ठेकेदार जींद विधायक को फोन करता है और जींद विधायक तुरंत थाना प्रभारी को फोन कर देते हैं और कहते हैं कि आप इस बाइक को छोड़ दीजिए। लेकिन थाना प्रभारी ने यह कहा कि वो बाइक को नहीं छोड़ेंगे और इसके ऊपर कार्रवाई होगी। इतना सुनते ही जींद के विधायक भड़क गए और वो सीधा अपनी गाड़ी में सवार होकर थाने पहुंच गए। थाने में जाते ही जींद के विधायक और थाना प्रभारी के बीच तू तड़ाक हो जाती है। जैसे ही तू तड़ाक होती है, तू तड़ाक के बीच में विधायक जो है डॉक्टर कृष्ण मिड्डा, वो थाना प्रभारी को कहते हैं कि आप इस बाइक को छोड़ दीजिए, लेकिन थाना प्रभारी ने कहा कि इसके ऊपर कार्रवाई हो चुकी है। फिलहाल मीडिया सूत्रों के हवाले से और हमारे पास जो जानकारी है, आईबीए इस जानकारी के हवाले से कह रहा है कि उस बाइक का तैंतीस हजार रुपए का चालान काटा गया है, जबकि विधायक ने विधायक की एक सोशल मीडिया के ऊपर विधायक की एक फोन कॉल जो है वो वायरल हो रही है, उसमें विधायक जी ये कह रहे हैं कि बाइक का एक दो हजार रुपए का नॉमिनल, नॉमिनल फाइन होना चाहिए। ये जो पैंतीस पैंतीस हजार, चालीस चालीस हजार, तीस तीस हजार रुपए के चालान काटे जा रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। और मैं उस बाइक को छुटवाने के लिए मैं थाने में जरूर गया था, थाना प्रभारी के साथ मेरी कोई नोक झोंक नहीं हुई। लेकिन हमारे पास जो जानकारी है मीडिया सूत्रों के अनुसार, जो जींद से विधायक डॉक्टर कृष्ण मिड्डा के PSO हैं, उन्होंने थाना प्रभारी को धमकी दे डाली उन्होंने कहा कि आप इस बाइक को छोड़ दीजिए, नहीं तो हम आपका मेवात में तबादला करवा देंगे। अब आप सोच सकते हैं कि एक विधायक का PSO एक थाना प्रभारी को धमकी दे रहा है कि इस बाइक को छोड़ दीजिए, नहीं तो हम आपका मेवात में तबादला करवा देंगे। अब इस पूरे सिनेरियो पर आप क्या सोचते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करते रहे। IBN24 के लिए मोहित गोयत।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।